Hello everyone, good morning and welcome to government private job alerts. तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे आपका time and work के बारे में, आपके जितने भी टाइप्स के क्वेश्चन होते हैं time and work के बारे में, जितने भी मेथड्स होते हैं, जितने भी शॉर्ट tricks होती हैं, सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। और अगर आप गवर्नमेंट या प्राइवेट किसी भी जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हो तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे हमारी जो भी नोटिफिकेशन हो वो सबसे पहले आप लोगों के पास पहुँच सके। उसके साथ साथ स्टूडेंट्स, अगर आप जॉब रिक्रूटमेंट देख रहे हो प्राइवेट के लिए या गवर्नमेंट के लिए तो चैनल को Subscribe कर दीजिए, because on daily basis हम एक या दो वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आते रहते हैं, जिसमें कि हम प्राइवेट या गवर्नमेंट्स की जो भी जॉब्स होती हैं या जो भी नई स्कीम्स होती हैं उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं हमारे इसी चैनल पे। उसके साथ साथ हमने एक सीरीज स्टार्ट की है जो कि आपके गवर्नमेंट और आपके जो प्राइवेट कंपनीज़ हैं उनके लिए हेल्पफुल होगी। हमारा डे वन ऑलरेडी हमने स्टार्ट कर दिया है। डे वन की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो आप देख लीजिएगा और जो लिंक होगा वो हम आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे। साथ साथ आप आई बटन पर क्लिक करके भी उस वीडियो को देख सकते हैं। उसमें हमारी मोर देन वन आवर्स की वीडियो थी और उसमें हमने जितने भी प्रीवियस ईयर के अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे वो हमने डिस्कस किए थे। उसके बाद देखिए, अगर आप प्राइवेट की प्रिपरेशन कर रहे हो सो मोस्टली क्या होता है कि आपका TCS हो गया, Infosys, विप्रो, असेंचर, यही सारी कंपनीज होती हैं। तो अगर आप इनकी भी प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और बेसिकली जो ये टॉपिक्स हैं ये हमने आपके SSC, Banking और आपके जो प्राइवेट जॉब्स हैं, आपके Infosys के एग्ज़ाम हो गया, TCS के एग्ज़ाम्स हो गए, तो उनको देख के ही हमने पर्टिकुलर क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं और इसमें हम आपको शॉर्ट से शॉर्ट ट्रिक बताने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। और देखिए, time and work में हम आपको कुछ दो तीन फॉर्मुलेज बताएंगे, उसकी एक पर्टिकुलर वीडियो भी लेकर आ जाएंगे कि छोटे छोटे फॉर्मुलेज कैसे आपको डील करने हैं। बट उससे पहले अभी हम कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं जिससे कि आपको फॉर्मुलेज एग्जीक्यूट करने आ जाएं, उन्हें लगाना आ जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, A and B complete a work in fifteen days and ten days. देखिए, जब भी आपको अलग अलग वर्क दिया हो आपको क्या करना है, आपको डायरेक्टली ए और बी को डायरेक्टली मेंशन करना है। देखिए, शॉर्ट से शॉर्ट ट्रिक बताएंगे आपको। और उसके बाद देखिए, ए आपका फिफ्टीन डेज में वर्क करता है और जो आपका बी होगा वो आपका टेन डेज में वर्क करता है। उसके बाद देखिए, they started doing the work together but after two days had to leave and A had to leave and B have to alone complete the work, the whole work was completed in. तो देखिए, इसमें आपको क्या करना होता है, ये आपको देखिए टेन डेज में कंप्लीट कर रहा है, ये फिफ्टीन में कर रहा है और टेन में कर रहा है। तो इसका मतलब इनका जो एलसीएम है वो कितना हो जाएगा। एलसीएम हम इसलिए लेते हैं जिससे कि हम उनकी टोटल यूनिट निकाल सकें। तो देखिए ये कितना हो गया आपका, डायरेक्ट ये आपका थर्टी हो जाएगा। अब देखिए ये दो यूनिट काम कर देगा एक दिन में और ये तीन यूनिट काम कर देगा एक दिन में। यहाँ तक सिंपल है। अब देखिए, they started working together but after two days बी हैड टू लीव, इसका मतलब यहाँ पे देखिए बी ई नहीं है, सिर्फ बी है, बी हैड टू लीव, तो बी को छोड़ना पड़ा दो दिन के बाद। तो देखिए दो दिन तो इन दोनों ने काम किया होगा और इनका एक दिन का काम है दो, इसका है तीन, तो टोटल हो गया पाँच। पाँच यूनिट काम एक दिन में करते हैं, तो दो दिन इन्होंने सात काम किया है, तो पाँच और दो दस, तो दस यूनिट काम किया है इन दोनों ने मिलके कर दिया है। और कितने दिन में कंप्लीट किया है, टू डेज में। गेटिंग। अब देखिए इसके बाद देखिए ये आपका थर्टी है यहाँ पे टोटल, कंफ्यूज मत होइएगा। उसके बाद देखिए whole work will be completed. अब देखिए आपका टेन यूनिट काम हो गया है, अब बचा कितना आपका यहाँ पे बीस यूनिट काम बच गया। उसके बाद इन्होंने क्या बोला है कि ए कितने दिन में काम करेगा, तो ए कितने दिन में काम करेगा, ए एक काम जो होता है, जो एक दिन का काम होता है वो दो यूनिट करता है, तो कितने दिन में कर देगा, ये कर देगा आपका दस दिन में। कितने दिन में कर देगा, दस दिन में। और अब देखिए ये आपका दो दिन का काम हो गया और ये हो गया दस दिन का, तो जो होल वर्क है, टोटल वर्क कितने दिन में होगा, तो आपका आंसर आ जाएगा बारह दिन। अगर देखिए इस क्वेश्चन में एक और क्वेश्चन देखिए, अगर वो पूछते कि जो आपका टोटल वर्क है, या ये पूछते कि जो ए है वो अलोन कितने दिन में काम करता, तो आपका आंसर आ जाता दस। और अगर आपसे पूछे कि टोटल वर्क, जो भी आपका पूरा जो टोटल वर्क था वो कितने डेज में हुआ है, तो आपका आंसर हो जाएगा ट्वेल्व। तो देखिए इस क्वेश्चन में हमने दो क्वेश्चंस सॉल्व कर दिए हैं। गेटिंग। और देखिए जो बेसिक क्वेश्चन है हम वो आपको नहीं करवा रहे हैं क्योंकि I guess सबको ही पता होते हैं बेसिक क्वेश्चन, तो टाइम वेस्ट नहीं करना, तो इसलिए थोड़े से अच्छे अच्छे और मतलब बेसिक के ही टच में आपके लिए हम क्वेश्चंस निकाल के लाए हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए if P man working P hours per day for P days to produce P units of work, देखिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, then units of work produce by N man working N hours a day for N days. तो देखिए पी आदमी है, पी दिन के, पी घंटे के लिए काम करते हैं एक दिन में, और पी दिन तक काम करते हैं, और P units of work produce करते हैं, मतलब जो उनका आउटपुट है वो कितना है P. Then the units of work, तो कितना काम होगा एन आदमियों से वर्किंग एन घंटे एक दिन में और एन डेज के लिए। तो देखिए इस क्वेश्चन के लिए मैं आपको एक बेस्ट फॉर्मूला बताऊंगा, आपको वही सिंपल याद रखना है। M one D one, M क्या हो जाएगा आपका मैन, डी क्या हो गया आपका डेज, टी वन टी हो जाएगा आपका टाइम, अपॉन वर्क, जो भी आपका वर्क होगा। इसे याद कर लीजिएगा, M one D one T one upon work, work upon. अगर देखिए आपको कंपैरिजन निकालना है तो आप equal to M two D two T two upon W two कर सकते हैं, और जो भी आपके पास है वो सारी चीज़ें आप इसमें सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए एम मैन, यहाँ पे देखिए N P man working P hours, R के लिए हमने क्या बताया टाइम, तो ये भी ऊपर ही आएगा आपका P into P, P hours per day P days, P days के लिए तो डेज भी आपको ऊपर ही मल्टीप्लाई करना है। ये कितना हो गया आपका P days to produce P work. अब देखिए जो वर्क है आपका वो नीचे आता है तो अपॉन पी। अब आपको कंपैरिजन निकालना है, इसका मतलब इक्वल टू एम टू कितना हो जाएगा आपका एन, एन कैपिटल लिख लीजिए, N, N man working N hours a day, तो आवर्स जो है आपका जो घंटे है वो किस में होगा आपका, ये हो जाएगा आपका एन फॉर एन डेज। अब एन डेज के लिए क्या है, एन टू, ये कितना आपका एन डेज, एन डेज हो जाएगा। यहाँ पे आपको निकालना क्या था, यहाँ पे यूनिट ऑफ वर्क निकालना था, तो जो वर्क है उसे हम डब्ल्यू ही कंपेयर कर लेते हैं, डब्ल्यू टू, गेटिंग। अब देखिए ये आपका पी से पी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे ये कितना होगा आपका पी स्क्वायर, ये कितना होगा आपका एन क्यूब। तो डब्ल्यू टू यहाँ पे जाएगा तो ये क्या हो जाएगा N cube upon P square, ये नीचे आ जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो गया, N cube upon P square. तो देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन था, बेसिक क्वेश्चन था, सिर्फ आपको क्या था फॉर्मूला ही याद होना चाहिए था और आप इस क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर सकते थे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if 28 man complete seven by eight of a piece of work in a week, in a week means एक हफ्ते में 7 दिन की बात हो रही है, then the number of man, तो नंबर ऑफ मैन बताते हैं जो who must be engage to get the remaining work complete in another week. तो जो दूसरा हफ्ता था उसमें कितने मैन इंगेज हुए होंगे, मतलब हमने कितने मैन यूज़ किए होंगे उस काम को कंप्लीट करने के लिए। तो आपका क्वेश्चन में सिर्फ इतना ही पूछा गया है। तो देखिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। अब देखिए जो हमने आपको ये प्रीवियस क्वेश्चन समझाया था, फॉर्मूला समझाया था, आपको बेसिक यही फॉर्मूला यूज़ करना है, M one D one T one upon W one. तो यहाँ पे देखिए डायरेक्ट लिख लीजिए, एम वन क्या है आपका ट्वेंटी एट मैन है, और आपका जो डी वन है, आपका डी वन कितना है, आपका नंबर ऑफ डेज है तो सेवन डेज है, और जो आपका वर्क है वो क्या है सेवन अपॉन एट है। तो देखिए एम वन, एम वन कितना आपका ट्वेंटी एट, यहीं पे डायरेक्ट लिख लीजिए एम वन, आपको फॉर्मूला भी लिखने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हो। M one D one D कितना आपका डेज कितने थे, सेवन डेज ले लीजिए, काउंट कर लीजिए। M one D one T one, T क्या होता है आपका टाइम, तो यहाँ पे आपको टाइम मेंशन नहीं किया हुआ है कि वो कितना टाइम यूज़ कर रहे हैं, तो इसका मतलब हमें टाइम लेना ही नहीं है। उसके बाद देखिए M one D one T one, देखिए आपका यूज़ नहीं हो रहा शायद, M one D one T one जो आपका टाइम है वो आपका मेंशन नहीं किया हुआ है यहाँ पे। तो अगर आपको टी नहीं दिया हुआ है, टाइम नहीं दिया हुआ है कितने घंटे या क्या है, तो आप इसे ओमिट कर सकते हो डायरेक्ट टी को। तो ये क्या कितना हो गया आपका ट्वेंटी एट इंटू सेवन, और उसके बाद देखिए ट्वेंटी एट इंटू सेवन और आपका क्या होगा अपॉन आपका जितना भी आपका वर्क है। तो कितना वर्क किया था उन्होंने, सेवन बाई एट वर्क उन्होंने किया था, सेवन बाई एट, तो आपका जो एट है वो क्या हो जाएगा, वो आपका ऊपर आ जाएगा। इज इक्वल्स टू क्या, क्या यूज़ करते हैं, M two D two T two upon W two. तो एम टू कितना है आपका, एम टू ही हमें निकालना है, नंबर ऑफ मैन, तो एम टू आप यूज़ कर लीजिए X, M two D two जो आपका डेज है कितना है, देखिए आपका seven by eight piece of work था इन अ वीक, तो जो आपका डे है हमें अनदर वीक का निकालना है, इसका मतलब हमें सेवन डेज का ही निकालना है। और देखिए अब आपका जो वर्क है वो हमें कितना कंप्लीट करना है, सेवन बाई एट यहाँ पे इन्होंने वर्क कंप्लीट कर दिया है, तो जो हमारी नेक्स्ट वीक है उसमें क्या करना है हमें, सिर्फ वन बाई एट आपका रिमेनिंग वर्क है, तो वन बाई एट आपका क्या हो जाएगा, वन बाई एट, तो एट आपका ऊपर चला जाएगा। तो ये कितना हो गया आपका सेवन एट फिफ्टी सिक्स से फिफ्टी सिक्स और यहाँ पे फोर, तो आपका आंसर कितना हो गया, एक्स की वैल्यू होगी आपकी फोर, तो आपका जो ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन थ्री, क्या हो गया आपका फोर आंसर हो गया, राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
उसके बाद देखिए while working seven hours a day, देखिए ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। और देखिए बेसिक क्वेश्चन हमने कम से कम लिए हैं क्योंकि बेसिक क्या होता है कि सबको ही आते हैं। ये थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में भी आ सकते हैं और ये आपको बिल्डिंग में भी काफ़ी काम हेल्प करेंगे, आपके जो बेसिक बिल्डिंग होता है। और आप इन क्वेश्चंस को किसी भी एग्जाम के लिए यूज़ कर सकते हो। ये सारे एग्जाम्स के लिए आपका बेनिफिशियल है जहाँ पे भी आपका quantitative aptitude में time and work आपका सिलेबस हो। तो देखिए while working seven hours per day, A can alone complete a piece of work in six days, B alone can do it in eight days, in what time would they complete it together working eight hours a day. तो देखिए while working seven hours a day, A can complete a piece of work in six days. इसका मतलब जो ए है आपका, यहाँ पे मेंशन कीजिए ए और ये हो गया आपका बी, जैसे कि हमने आपको इनिशियल क्वेश्चन में बताया था। अब देखिए सात घंटे काम करता है और A can complete in six days, means total जो वो वर्क करता है वो कितना होगा आपका, फोर्टी टू वर्क करता है वो total, seven into six, getting. और उसके बाद देखिए B alone in eight days, तो सेवन आवर्स पर डे काम करते हैं और ये कितना करता है एट डेज में, तो ये कितना होगा आपका फिफ्टी सिक्स। अब देखिए आपको क्या करना है, इसका एलसीएम लेना है। और देखिए क्या होता है कि एलसीएम लेने में भी थोड़ी कंफ्यूजन होती है स्टूडेंट्स को, तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे सेवन था, यहाँ पे भी सेवन था, तो सेवन को आप कॉमन ले सकते हो। तो यहाँ पे क्या हो गया, आपको डायरेक्ट सेवन यहाँ पे लिख सकते हो एलसीएम में इंटू। अब देखिए यहाँ पे कितना बच गया, छः बच गया यहाँ पे, यहाँ पे कितना बच गया आपका, यहाँ पे कितना बच गया आपका, आठ बच गया। तो आठ और छः का एलसीएम क्या होता है ट्वेंटी फोर, तो आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा डायरेक्ट ट्वेंटी फोर। तो ये आपका एलसीएम हो गया। तो एलसीएम कितना हो गया आपका सेवन इंटू ट्वेंटी फोर। अब आप देख लीजिए सेवन फोर ट्वेंटी एट, ये कितना होगा आपका वन सिक्सटी एट। अब देखिए फोर्टी टू ये कितने टाइम्स जाता है आपका, फोर टाइम्स जाता है, इसका मतलब ये फोर यूनिट काम करेगा और यहाँ पे कितना जाता है, थ्री टाइम्स जाता है, गेटिंग। अब देखिए अब उन्होंने क्या पूछा है कि working eight hours a day, अब जो भी हैं वो एट आवर्स काम करेंगे, इसका मतलब ये जो आपका काम है कितना है सेवन और थ्री, फोर और थ्री कितना हो गया सेवन। तो जो ए और बी सेवन यूनिट काम कर रहे हैं वो एक घंटे में कर रहे हैं, दिन में एक घंटे के हिसाब से, लेकिन हमें निकालना आठ घंटे के हिसाब से, तो ये कितना हो जाएगा इंटू फिफ्टी सिक्स, तो इंटू एट हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा आपका फिफ्टी सिक्स। अब क्या करेंगे हम, जो आपका फिफ्टी सिक्स है, अब हमें निकाल, टोटल वर्क आपका वन सिक्सटी एट था और आपको एट घंटे काम करना है, तो हमारे पास कितना है फिफ्टी सिक्स बचा है आपके पास। तो इससे तब आप इससे डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा आपका ये, आपका आंसर हो जाएगा थ्री, गेटिंग। तो आपका आंसर क्या हो गया, ए ऑप्शन थ्री आपका सही आंसर है। और देखिए अगर आपको कोई डाउट हो या समझ में नहीं आया तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, हम जो हमारी नेक्स्ट वीडियो होगी अगली वीडियो में हम इसे फिर से आप लोगों के लिए सॉल्व कर देंगे। तो चलिए I guess काफ़ी ईजी क्वेश्चन था और वन लाइनर क्वेश्चन भी नहीं था। और देखिए tricks ही हैं सारी, क्योंकि इनमें आपको एक लाइन से ज़्यादा कुछ लिखना नहीं पड़ेगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
A and B can do a piece of work in twelve days, B and C in eight days, A and C in six days. देखिए ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, और जो भी time and work आपका टॉपिक होगा हमेशा एक क्वेश्चन आपका पक्का इसको इस टॉपिक से ज़रूर बनेगा, जो आपका A plus B, B plus C और सी प्लस ए होता है। तो देखिए यहाँ पे जब हम बात करेंगे ए प्लस बी की, तो आप देखिए जो आपका ए प्लस बी है वो कितने दिन में काम करता है आपका, ए प्लस बी काम करता है बारह दिन में। और जो आपका बी प्लस सी है, यहाँ पे देखिए ए प्लस बी आपका बारह दिन में काम करता है, और जो आपका बी प्लस सी है, बी प्लस सी आपका है जो वो करता है आपका एट डेज़ में। बी प्लस सी कितने दिन में करता है आपका, एट डेज़ में। और जो आपका ए प्लस सी है, ए प्लस सी है जो आपका, वो आपका काम करता है सिक्स डेज़ में। अब देखिए, अब आपको ये पता है कि अगर हम इन्हें ऐड करेंगे तो आपका twice of A, twice of B और ट्वाइस ऑफ सी आएगा, गेटिंग। तो अभी हम क्या करते हैं, इनका पहले टोटल यूनिट निकाल लेते हैं कितना होगा, उसे हम हाफ से डिवाइड कर देंगे। क्यों? क्योंकि ए बी सी हम दो बार ही ऐड कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे ट्वेल्व, एट और सिक्स, तो कितना हो जाएगा इसका एलसीएम, इसका डायरेक्ट एलसीएम हो जाएगा ट्वेंटी फोर। एलसीएम निकालने का बेसिक फॉर्मूला क्या होता है, जो आपकी बड़ी टर्म होती है उसके मल्टीपल्स देखिए, अगर दोनों के टर्म्स में आ रहे हैं, मतलब आठ और छः की टेबल में वो आ रहे हैं, दैट मीन्स वो आपका एलसीएम हो गया। अब देखिए हमने क्या किया था, पहले हमने ट्वेल्व लिया, तो ट्वेल्व देखिए एट की टेबल में नहीं आता, लेकिन सिक्स की टेबल में आता है, सिक्स टू ट्वेल्व। फिर हमने ट्वेंटी फोर लिया, ट्वेंटी फोर देखिए इसकी टेबल में भी है, इसकी टेबल में भी, इसका मतलब ये आपका एलसीएम हो गया। ये आपका बेसिक सा मेथड है, आपको कैसे सॉल्व करना है। तो आपका टू हो गया, ये आपका थ्री हो गया और ये आपका फोर हो गया। अब देखिए how long would B take to do the complete work, तो सिंपल है। अब देखिए अब आपको क्या करना है, यहाँ पे twice of A plus B plus C होगा, ये कितना होगा आपका twice of A plus B plus C, आप यहाँ पे लिख दीजिए। ये कितना होगा आपका four three seven and two nine. इसका मतलब जो A plus B plus C काम करते हैं वो क्या हो जाएगा आपका नाइन बाई टू यूनिट्स हो जाएंगे, क्योंकि ये नाइन यूनिट्स इनका था, twice of A plus B plus C का। टू को आप नीचे ले जाइए तो A plus B plus C total unit कितना करते हैं, फोर पॉइंट फाइव यूनिट काम करते हैं। अब आपको देखिए यहाँ पे एक ट्रिक बताते हैं हम, आपको बी का वर्क निकालना है, आपको बी का काम निकालना है कि B take to do the same work alone. तो अलोन में कितना होगा, तो बी में देखिए आपका ये कितना हो जाएगा आपका फोर पॉइंट फाइव और ये है आपका ट्वेंटी फोर। अब आपको सिर्फ बी का काम निकालना है, इसका मतलब जहाँ जहाँ पे आपका बी है, ये एक देखिए, एक तो आपका ये बी है, एक आपका यहाँ पे बी है, इसका मतलब आप जिसमें बी नहीं है आप उसे लीजिए, ए प्लस सी वाले को। ए प्लस सी काम करते हैं फोर यूनिट, इसका मतलब ए प्लस सी अगर चार यूनिट काम करते हैं और A plus B plus C आपका साढ़े चार यूनिट काम करता है, तो बी कितना काम करता है, बी करता है हाफ यूनिट, गेटिंग कितना करता है आधा यूनिट। अब ये पूछा है कि बी अकेला कितना काम कर देगा, तो देखिए टोटल यूनिट आपका ट्वेंटी फोर थे, ट्वेंटी फोर आपकी टोटल यूनिट थी, और बी का काम पूछा है तो बी कितना काम करता है आधा यूनिट, वन अपॉइंट टू। ये आपका जो टू है ये ऊपर चला जाएगा और ट्वेंटी फोर इंटू टू कितना हो गया आपका फोर्टी एट हो गया। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन फोर्टी एट आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, A complete seven by ten of work. अगर देखिए कोई क्वेश्चन नहीं आता तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, हम फिर से आपके लिए सॉल्व कर देंगे। A complete seven by ten of work in fifteen days. Seven by ten आपका जो वर्क है वो फिफ्टीन डेज में कंप्लीट होता है। तो आप यहाँ से एक चीज़ डायरेक्ट लगा सकते हो कि ए जो कंप्लीट करता है फिफ्टीन डेज में वो सेवन बाय टेन वर्क है, लेकिन हमें वर्क करवाना है आपका वन। तो इसका मतलब अब आप इसे वन कैसे कन्वर्ट करोगे, वन इसे कन्वर्ट करोगे टेन बाय, आप कैसे करोगे वन, इसे आप यूज़ करोगे टेन बाय सेवन से। कितना यूज़ करोगे, टेन बाय सेवन से। इसका मतलब अब आपका जो वन वर्क है वो कितना होगा, one fifty upon seven times हो जाएगा। उसके बाद देखिए then he completes the remaining work with the help of B in four days. अब देखिए जब आपका ए इतने काम, तो यहाँ पे देखिए time required for A and B together to complete the entire work. तो इसमें क्या आएगी, आपको एंटायर वर्क निकालना है ए और बी दोनों का। तो यहाँ पे देखिए A complete seven by ten of the work in fifteen days. तो यहाँ पे जो सेवन बाय टेन वर्क है वो फिफ्टीन डेज में ए ने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है, और जो रिमेनिंग वर्क है वो क्या है आपका ए प्लस बी कंप्लीट करते हैं। कौन करते हैं कंप्लीट, ए प्लस बी। तो देखिए ए प्लस बी कितना वर्क करेंगे साथ में, ए प्लस बी अगर seven by ten work A ने कर दिया है तो रिमेनिंग वर्क कितना हो गया, थ्री बाई टेन। तो A plus B three by ten work करेंगे और कितने दिन में कर रहे हैं वो, फोर डेज में। कितने दिन में कर रहे हैं, फोर डेज में। तो इसका मतलब वो टोटल वर्क कितने में कर देंगे ए और बी, तो इसे क्या कर देंगे टेन अपॉन थ्री डायरेक्ट। तो ये कितना आंसर हो जाएगा आपका, फोर्टी अपॉन थ्री। तो ये आपका डायरेक्ट आंसर है आपका forty upon three, that mean thirteen is to one upon three. देखिए फिर से समझ लीजिए एक बारी, ए कंप्लीट करता है seven by ten of the work in fifteen days. तो देखिए सात बाय दस काम तो ऑलरेडी हो चुका है, तो बच कितना गया, रिमेनिंग वर्क है तीन बाय दस। तो जो तीन बाय दस काम है वो ए और बी दोनों मिलके कर रहे हैं, दोनों मिलके कर रहे हैं, वो कर रहे हैं चार दिन में। तो तीन बाय दस को जो तीन बाय दस आपका जो काम है वो चार दिन में हो रहा है ए और बी से मिलके। तो जो वन वर्क है मतलब टोटल वर्क जो है वो कितने में कर देंगे ए और बी, तो डायरेक्ट है आपका टेन अपॉन थ्री, तो आपका कितना हो गया thirteen is to one upon three days. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देर इज सफिशिएंट फूड। देखिए ये क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बारी पूछा भी गया है। इस क्वेश्चन को देखिए, there is sufficient food for चार सौ man for thirty one days, after twenty eight days two eighty man leave the place. अब देखिए ट्वेंटी एट डेज के बाद क्या हुआ कि दो सौ अस्सी मैन ने क्या किया, लीव कर दिया प्लेस को। फॉर हाउ मेनी डेज, कितने डेज के लिए will rest of the food last for, rest of the food for the last of the man, मतलब जो आपका आखिरी टाइम तक कितने आदमियों के लिए जो आपके आदमी बचे हुए हैं, आदमी क्या है कि आपके कुछ आदमी पहले देखिए क्या था कि फॉर एग्जांपल हंड्रेड आदमी थे दस दिन के लिए, क्या हुआ कि छः दिन के बाद चालीस आदमी चले गए, तो आपके रिमेनिंग आदमी कितने थे, वो थे आपके सिक्सटी। तो सिक्सटी के लिए कितना खाना चाहिएगा, जो आपका खाना था वो ऑलरेडी आपको गिवन है, तो आपको क्या निकालना है यहाँ पे कि जो वो खाना था वो और कितने दिनों के लिए चल जाएगा, या बोल सकते हो आप कि और कितने दिन तक वो लॉन्ग लास्ट कर सकता है। अब देखिए सफिशिएंट फूड फॉर चार सौ मैन फॉर थर्टी वन डेज। देखिए जो हमारा टोटल खाना था जो ऑर्डर हुआ था वो हुआ था 400 आदमियों के लिए 31 दिन के लिए। तो इसका मतलब हमारे पास जो सफिशिएंट अमाउंट है वो कितना है, thirty one into four hundred हमारे पास टोटल रिसोर्स है खिलाने के लिए। गेटिंग 400 आदमियों के लिए 31 दिन का है, तो हमारे पास इतना टोटल है। ये क्या होता है, इसे बोलते हैं हम टोटल, टी बोल लीजिए। उसके बाद देखिए आफ्टर 28 डेज 280 आदमी चले गए। इसका मतलब जो ऑलरेडी टाइम चल रहा था, ये जो चार सौ इंटू इकतीस के बेस पे चल रहा था वो 28 दिनों तक चला है। 280 मैनों ने क्या हुआ कि फिर लीव कर दिया। अब देखिए 28 दिन तक चला है, अब बचे कितने आपके डेज, 3 डेज। तो आपका जो खाना है वो कितना है, 3, 3 दिनों के लिए बच गया आपका, 28 और 3 31, 3 दिन के लिए बच गया कितना खाना, 400 आदमियों का खाना। गेटिंग, तो 400 आदमियों का खाना 3 दिन के लिए उनके पास बचा हुआ है। लेकिन अब क्या है, अब जो उनके पास जो मैन बचे हुए हैं वो कितने हैं, 280 मैन छोड़ के चले गए 400 में से। कितने आदमी बच गए आपके पास, 120। 400 माइनस 280 कर दीजिए, 120 आदमी बच गए आपके लिए। और ये कितने दिन के लिए खाएंगे इसे, अब ये ही हमें पता निकालना है। गेटिंग, अब देखिए 3 दिन के लिए 400 आदमियों का खाना था, 3 दिन के लिए 400 आदमियों का खाना था, लेकिन 28 दिन के बाद 280 चले गए, तो बचे कितने, 120 बचे। अब हमें निकालना है कि कितने दिन और वो खाना चल जाएगा आपका। तो देखिए यहाँ पे 0 से 0 और 4 3 12 और 4 1 0, 3 से 3 आपका, और आपका आंसर कितना होगा, एक्स की वैल्यू आ गई आपकी 10। कितनी आ गई एक्स की वैल्यू, ये आपकी 10 वैल्यू होगी। तो इसका मतलब कि वो जो खाना था 400 आदमियों का 3 दिन का, वो अब 120 आदमी उसे 10 दिन तक चला लेंगे या खा लेंगे। गेटिंग, अच्छा क्वेश्चन था, सिर्फ थोड़ा सा लॉजिक आपको समझना है कि क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है और आप डायरेक्ट इसका सॉल्यूशन कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये भी अच्छा क्वेश्चन है आपका। देखिए ये भी क्वेश्चन आपका काफ़ी बार एग्जाम्स में आया हुआ है, इसलिए हमने ये क्वेश्चन पिक किया है। देखिए A can write 75 page in 25 hours, मतलब 25 घंटे में 75 पेज लिख देता है ए, ठीक है जी। उसके बाद जो आपका बी है, यहाँ पे देखिए A and B together can write 135 page in 27 घंटे। इसका मतलब दोनों को काम करना है यहाँ पे, ए प्लस बी। और यहाँ पे जो ए था वो क्या करता था, 75 पेज 25 घंटे में करता था। इसका मतलब वो 3 पेज लिख देता था हर घंटे में, एक घंटे में 3 पेज लिखता था ए, समझ रहे हो। उसके बाद देखिए जो आपका ए प्लस बी है वो क्या है आपका, A plus B together can write 135 pages in 27 घंटे। तो 27 घंटे में क्या है आपके 135 पेजेस हैं, तो ये कितना कर देगा आपका 135 अपॉन 27, तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका 7 5 35 एंड 5 2 10 35 10 135, तो कितना हो जाएगा आपका, ये ए प्लस बी क्या है 5 पेज लिख देगा। इसका मतलब देखिए आपका जो ए है वो आपका लिखता है 3 पेज एक घंटे में, और ए प्लस बी दोनों मिलकर लिख देते हैं 5 घंटे में, 5 पेज लिख देते हैं एक घंटे में। इसका मतलब बी कितने पेज लिख देगा एक घंटे में, आपका जो बी है वो 2 पेज लिख देगा एक घंटे में। गेटिंग, बी क्या आपका 2 पेज लिख देगा एक घंटे में।
अब यहाँ पे देखिए, in what time B write forty two pages, simple है, बयालीस पेज आपको लिखने हैं तो कितने घंटे में हो जाएंगे, दो पेज एक घंटे में लिख रहा है तो बयालीस पेज इक्कीस घंटे में लिख देगा, इक्कीस दूनी बयालीस, डायरेक्ट आपका आंसर था। देखिए काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, ईजी क्वेश्चन था। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। I can finish a work in fifteen days working fifteen hours a day. I मतलब मैं या ए कुछ भी ले लीजिए, कोई फिफ्टीन डेज पंद्रह दिन काम करता है, आध घंटे आठ घंटे काम करके एक दिन में पूरा काम निपटा देता है। इसका मतलब फिफ्टीन इंटू एट टोटल काम हो गया, फिफ्टीन इंटू एट क्या हो गया आपका टोटल वर्क हो गया। उसके बाद देखिए यू, यहाँ पे क्या था आई, यहाँ पे है यू, इसका मतलब आप बी सपोज कर लीजिए या यू ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए। You can finish it in six is to two by three days at nine hours a day. इसका मतलब you can finish it in six is to two by three, मतलब आपका क्या हो गया, छः तीन अठारह तो बीस अपॉन तीन, तो ये कितना हो गया आपका बीस अपॉन तीन दिन में you means आप या कोई भी बी वो एक पर्सन है वो क्या करता है नाइन घंटे काम करता है। लेकिन तो देखिए ये कितना हो गया आपका, ये हो गया आपका थ्री, ये कितना हो गया आपका टोटल बी के हिसाब से जो या यू के हिसाब से जो एफिशिएंट जो आपके टोटल वर्क था वो कितना है सिक्सटी। और उसके बाद देखिए find in how many days can we finish it together. अब देखिए ए की एफिशिएंसी आपको पता चल गई है, मतलब ए जो टोटल वर्क करता है वो करता है पंद्रह आठ एक सौ बीस, और जो बी है, बी जो आपका काम करता है टोटल वो करता है साठ दिन में, ठीक है जी। अब देखिए यहाँ पे था एक सौ बीस, ये एक सौ बीस है, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, और ये कितना साठ, तो आपका एलसीएम कितना हो जाएगा एक सौ बीस हो जाएगा सीधा। और ये कितना है आपका, ये आपका इसकी एफिशिएंसी कितनी होगी ए की वन, और बी की कितनी होगी दो एफिशिएंसी, मतलब ये twice of efficiency of A काम करता है। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है कि if we work for ten hours a day. अब हमने क्या किया है, ये एक दिन में एक घंटे का काम है, एक दिन में एक घंटे के हिसाब से हम एक सौ बीस दिन में करते हैं, लेकिन हमें दस घंटे का निकालना है, तो ये कितना हो जाएगा आपका दस घंटे के हिसाब से एक सौ बीस अपॉन दस हो जाएगा, सिंपल बारह लिख देता हूँ, एक सौ बीस अपॉन दस बारह। और अब हमें क्या निकालना है, we can finish it together. अब जो वी हैं वो कितने टाइम में कर देंगे, दो, दो, दो यूनिट बी का हो गया और एक यूनिट हो गया ए का, तो टोटल कितना हो गया थ्री। तो तीन एफिशिएंसी है, बारह दिन है, तो आपके पास आप कितने दिन में इसे कंप्लीट कर दोगे, तो आपका आंसर हो जाएगा फोर। तो ये आपका आंसर हो गया, कितना आंसर हो गया आपका फोर डेज, ये हो गया आपका four days answer, option three. Next question देखते हैं। ये अच्छा क्वेश्चन है और ये भी क्वेश्चन काफ़ी बारी पूछा हुआ है और ये हमेशा पूछा भी जाता है, तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए one man three women four boys can do a piece of work in ninety six hours, two man eight boys can do it in eighty hours. Two man और एट बॉयज़ क्या है कि अस्सी घंटे में काम कर लेते हैं। उसके बाद दो मैन और तीन वुमेन एक सौ बीस घंटे में काम कर रहे हैं। इसका मतलब in how many hours can it be done by five man and twelve boys. Question समझ में आ गया। एक मैन तीन वुमेन क्या करती हैं, एक मैन यहाँ पे लिख लेते हैं आपका एक, एक मैन है और क्या है कि तीन वुमेन है, प्लस थ्री वुमेन है जो आपकी वो 96 आवर्स में काम करती हैं। तो एक मैन थ्री वुमेन, यहाँ पे 96 लिख देते हैं, ये कितना हो गया आपका 96, एच लिख देते हैं यहाँ पे 96 आवर। उसके बाद सेकंड कंडीशन क्या है आपकी, सेकंड कंडीशन आपकी दो मैन और आठ बॉयज़, दो man plus eight boys, two man and eight boys, okay boys है यहाँ पे, वुमेन नहीं है, एट बॉयज़ हैं। तो दो मैन आठ बॉयज़ कितने टाइम में कर देते हैं, अस्सी घंटे में। अब देखिए नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अस्सी घंटे लिख दीजिए। नेक्स्ट देखिए तीसरा देखिए, दो मैन तीन women can do it in, दो मैन, यहाँ पे क्या हो गया आपका two man and three women, two man plus three women, two man plus three women can do it in one twenty days, ठीक है जी। अब यहाँ पे देखिए ये हो गया आपका वन ट्वेंटी आवर्स है, वन ट्वेंटी आवर्स है सॉरी। अब यहाँ पे क्या है, अब आपको क्या निकालना है, in how many hours can it be done by five man and twelve boys. तो पांच आदमी और ट्वेल्व बॉयज़ से निकालना है, इसका मतलब हमें मैन की एफिशिएंसी पता होनी चाहिए और बॉयज़ की एफिशिएंसी पता होनी चाहिए। इसके लिए देखिए यहाँ पे क्या है, एक मैन और तीन वुमेन है, यहाँ पे दो मैन और तीन वुमेन है। उसके बाद यहाँ पे देखिए दो मैन और एक, सॉरी दो मैन और आठ बॉयज़ हैं। इसका मतलब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ये क्या है कि मल्टीपल्स हैं दो और आठ, इसका मतलब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सिंपल दो से डिवाइड कर सकते हैं। ये कितना हो गया आपका चार बॉय, और यहाँ पे कितना हो जाएगा अब आपका, यहाँ पे हो जाएगा वन सिक्सटी। कितना हो जाएगा वन सिक्सटी। कैसे हो गया वन सिक्सटी, तो देखिए जब आप एफिशिएंसी को डिक्रीज़ करोगे तो क्या है कि जो आपका नंबर ऑफ डेज है वो बढ़ जाएंगे। हमने क्या किया, जो आपके दो आदमी और चार आठ बॉयज़ थे उन्हें हमने एक आदमी और चार बॉयज़ में कर दिया। इसका मतलब हमने उनका क्या है कि जो नंबर ऑफ पर्सनस है वो कम कर दिए, इसका मतलब जो आपके डेज हैं वो इंक्रीज हो जाएंगे। अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पे एलसीएम लेंगे। एलसीएम क्यों लेंगे, अब अच्छी डाउट है, क्योंकि एलसीएम इसलिए लेंगे क्योंकि आपका क्या है कि हमें टोटल वर्क निकालना है। अब क्या निकालना है हमें, टोटल वर्क निकालना है, इसलिए हम इसका एलसीएम लेंगे। तो देखिए 96, 160 और 120 का एलसीएम कितना होगा, तो एलसीएम देखिए 96, 160 और आपका 120। तो देखिए एलसीएम के लिए हमने क्या बताया था आपको कि जो आपकी सबसे बड़ी नंबर होती है उससे आप क्या कीजिए, आप उसके मल्टीपल्स देखिए और जो इन दोनों से ही मल्टीप्लाई हो रहे हो। तो देखिए डायरेक्ट देखिए सोलह बत्तीस नाइन नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स इसका एलसीएम देखिए नाइन्टी सिक्स और जीरो आप पीछे लगा दीजिए तो नाइन सिक्सटी इसका एलसीएम हो जाएगा। और अब देखिए क्योंकि नाइन्टी सिक्स देखिए यहाँ से भी डिविजिबल है, यहाँ से भी डिविजिबल है और यहाँ से तो है ही है। तो यहाँ पे देखिए ये कितना आपका, ये टेन यूनिट काम करेंगे, ये कितना यूनिट काम करेंगे आपके, ये छः यूनिट काम करेंगे ए प्लस बी, और जो आपका टू मैन थ्री और थ्री वुमेन था, ये कितना काम करेंगे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका ये आपका छः यूनिट काम करेंगे और ये जो है आपका ये कितना करेंगे, ये करेंगे आपके एट यूनिट काम। गेटिंग। अब यहाँ पे देखिए एक मैन थ्री वुमेन दस यूनिट काम कर रहे हैं और एक मैन फोर बॉयज़ छः यूनिट काम कर रहे हैं और दो मैन और जो थ्री वुमेन है वो आपके कितना काम कर रहे हैं, वो आपका आठ यूनिट काम कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका क्या है कि जो आपका जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे देखिए ये क्या था, वन मैन थ्री वुमेन और फोर बॉयज़। मैं भी कहूँगी ये लिंक क्यों नहीं हो रहा। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि वन मैन थ्री वुमेन और फोर बॉयज़ आपका यहाँ पे फोर बी रह चुका है। अब देखिए ये हो गया आपका फोर बी। अब यहाँ पे देखिए आपका वन मैन और जो आपका फोर बॉयज़ है इसकी एफिशिएंसी हमने पहले ही निकाल दी थी, सिक्स इसकी एफिशिएंसी है। तो वन मैन और फोर बॉयज़ की एफिशिएंसी होगी सिक्स, तो इसका मतलब थ्री वुमेन की एफिशिएंसी कितनी होगी फोर। अगर थ्री वुमेन की फोर एफिशिएंसी है, यहाँ पे लिख दीजिए, अगर आपकी जो थ्री वुमेन है, देखिए क्वेश्चन अच्छा है, थोड़ा अच्छे से समझिए, अगर आपको डाउट है तो आप फिर से पूछ लीजिएगा। थ्री मैन की एफिशिएंसी हो गई फोर। यहाँ पे देखिए थ्री जो वुमेन है, थ्री वुमेन की एफिशिएंसी फोर है, तो इसका मतलब दो मैन की एफिशिएंसी कितनी है आपकी, कितनी बच गई, चार बच गई यहाँ पे। तो यहाँ पे दो मैन की कितनी एफिशिएंसी हो गई चार, तो एक मैन की एफिशिएंसी कितनी हो गई, वन मैन की एफिशिएंसी हो गई आपकी टू। अब देखिए एक मैन की अगर आपकी यहाँ पे एफिशिएंसी दो आ गई है, यहाँ पे क्या था आपका एक ही मैन था, तो यहाँ पे आपका फोर बॉयज़ की एफिशिएंसी कितनी हो गई, फोर बॉयज़ की एफिशिएंसी हो गई फोर, तो इसका मतलब वन जो बॉय है आपकी तो उसकी एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, वन बॉय की वो हो गई वन। देखिए हमने एफिशिएंसी सबकी निकाल ली है, अब हमें सिर्फ क्या करना है, फाइंड आउट करना है कि जो हमारा क्वेश्चन है। अब देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे देखिए हमें फाइंड आउट करना है कि फाइव मैन, पाँच मैन और बारह बॉयज़ की हमें एफिशिएंसी निकालनी है। तो पाँच मैन, एक मैन की दो है तो पाँच मैन की कितनी हो गई दस, और आपकी बारह बॉयज़, एक बॉयज़ की एक है तो बारह बॉयज़ की कितनी हो गई बारह, तो ये कितना हो गया आपका बारह, तो ये कितना हो गया आपका टोटल, ये हो गया आपका ट्वेंटी टू। अब देखिए टोटल आपका वर्क कितना था या टोटल यूनिट्स कितनी थी, आप यहाँ पे देखिए टोटल यूनिट्स कितनी थी आपकी, ये थी नाइन सिक्सटी, और जो आपका टोटल वर्क आया है मतलब इनकी टोटल एफिशिएंसी कितनी आई है वो आई है आपकी ट्वेंटी टू, तो ये हो गई आपकी बाईस इसकी एफिशिएंसी हो गई। सिंपल देखिए दो से आप ग्यारह और यहाँ पे आप दो से कितना जा सकते हो, आप फोर एट्टी जा सकते हो। देखिए आपका एलसीएम कौन सा आपका ऑप्शन बन रहा है, आंसर क्या है आपका फोर एट्टी अपॉन इलेवन। तो यहाँ पे देख लीजिए, तो जो आपका आंसर हो जाएगा वो आप सॉल्व कर लीजिएगा और आपका आंसर हो जाएगा forty three is to seven by eleven. तो देखिए अच्छा क्वेश्चन था, अगर आपको डाउट है तो आप फिर से पूछ लीजिएगा। देखिए किया क्या था यहाँ पे, वन मैन थ्री वुमेन और फोर बॉयज़, यहाँ पे फोर बॉयज़ मिसिंग था उसके बाद यहाँ पे देखिए 96 में कर रहे थे, यहाँ पे टू मैन और एट बॉयज़ यहाँ पे 80 आवर्स में कर रहे थे। तो यहाँ से हमने देखा कि वन मैन और फोर बॉयज़ हैं, यहाँ पे टू मैन और एट बॉयज़ थे। तो इसके लिए क्या किया हमने कि इनको वन और फोर ही एग्जीक्यूट कर दिया और यहाँ पे देखिए आपका छः एलसीएम आ गया, जो आपका छः यूनिट्स वर्क था और जो आपका एलसीएम था वो नाइन सिक्सटी था। सिंपल आपको सॉल्व करना था और इनकी एफिशिएंसीज निकालनी थी। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही करेंगे, वीडियो ज़्यादा लेंदी हो जाएगी। जो बाकी का पार्ट है इसमें अभी और कुछ क्वेश्चंस हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। और अगर आपके कोई डाउट है या कोई सजेशंस हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन समझ में नहीं आया हो तो भी आप डाउट सेक्शन में हमें बता सकते हो कमेंट सेक्शन में कि ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया है, तो जिससे हम जो हमारी नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम उस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए गाइज मिलते हैं अगली वीडियो में और अपना ऐसे प्रिपेयर करते रहिए।